प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के मन की बात का हिस्सा रहे राजस्थान के युवाओं ने भी आज कार्यक्रम के सौवें एपिसोड पर खुशी जताई है। अपने अनुभव साझा करते हुए युवाओं का कहना है कि ये कार्यक्रम स्टार्टअप के लिए भी एक अच्छा प्लेटफॉर्म साबित हुआ है। लोकल फॉर वोकल और डिजिटल इंडिया के क्षेत्र में कार्य कर रहे सेठा सिंह रावत ने बताया कि उन्होंने प्रधानमंत्री के इस कार्यक्रम से प्रेरणा लेकर अपने सपनों को साकार किया है।
की बात कार्यक्रम में हमारे काम का जिक्र किया गया। मैं पर्यावरण संरक्षण के क्षेत्र में काम करता हूँ, तो कहीं ना कहीं हमें भी तीन बार वो देखना पड़ा कि वास्तव में हमारा नाम लिया है दूसरे का लिया। तो कहीं ना कहीं बहुत खुशी, सबसे बड़ी खुशी मेरे जीवन में वही है जब देश का सबसे बड़ा व्यक्ति किसी काम, छोटे से छोटे गांव से निकला हुए काम की तारीफ करे, प्रशंसा करे, तो कहीं ना कहीं हमारे लिए बहुत बड़े गर्व की बात है और काफ़ी उत्साहित है और काफ़ी प्रेरित है इस कार्य।
मोदी जी के मन की बात जो प्रोग्राम है, कहीं ना कहीं एक ये ऐसा सबसे बड़ा और पहला प्रोग्राम है जो देश का प्रधानमंत्री सीधा अपनी कनेक्टिविटी रूट लेवल पे काम करने वाले लोगों के साथ जोड़ पाने में सक्षम हो रहा है।
प्रधानमंत्री जी से एप्रिसिएशन मिलना, जिन जो आ, माना जाते हैं बहुत बिजी रहते हैं, उनके पास बहुत सारे ऑलरेडी बहुत सारा शेड्यूल पैक्ड रहता है, बहुत सारा काम रहता है, लेकिन उसमें एक कॉमन मैन को, एक आम आदमी को जगह देना अपनी और उनसे मन की बात करना, उनसे रूबरू करना, उनसे फ़ोन पे बात करना एक बहुत बड़ी बात है और इसके लिए सबको बधाई।
इससे अच्छा कोई मैग्नेट नहीं बन सकता है कि अब भारत में हमारे टॉप लीडरशिप छोटे कामों को रिकॉग्नाइज कर रही है। प्रधानमंत्री जी द्वारा छोटे छोटे प्रयासों को रिकॉग्नाइज करने, नेशनल लेवल पे लाना एक बहुत ही ज़बरदस्त मुहिम है और मेरे ख्याल से मेरे देश का चेहरा बदल रहा है। और ग्लोबली भी देखेंगे तो आपको इस तरह का कोई इवेंट नज़र नहीं आता है जो हमारे प्रधानमंत्री जी करते हैं। तो ये एक बहुत अच्छा प्लेटफॉर्म है for startups, for innovators, for social activist, सबके लिए कि हमारी बात देश में सर्वोच्च लेवल पर पहुंचे और वो वहां से प्रोपोगेट होती है तो बहुत ज़बरदस्त उसका इम्पैक्ट होता है।